नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel पर। और जैसा कि आप सभी को थंबनेल से पता चल ही गया होगा कि आज के इस video में हम सीखने वाले हैं कि किस तरीके से आप अपने company में अपने एम्प्लॉय का salary Managment कर सकते हैं। जी हाँ, अगर आपकी अपनी एक छोटी सी shop है या फिर आप अगर अपने अपनी company चलाते हैं या फिर आपके पास कोई भी अपना बिजनेस है जहां पर आप कई सारे लोगों को एम्प्लॉयमेंट देते हैं और आप हर महीने ये कैलकुलेट करना चाहते हैं कि मुझे किस एम्प्लॉय को कितना पेमेंट करना है, तो इस video को लास्ट तक देखते रहिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं चंदन, आप देख रहे हैं Tally Accounting Solution। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, video स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपने अभी तक हमारे channel को subscribe नहीं किया है तो आप इस लाल कलर के बटन को क्लिक करके subscribe कर ले, क्योंकि इसी से आपको आने वाले video को नोटिफिकेशन मिलेंगे। और जैसे ही आप इसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये एक बेल आइकन आ जाएगा, तो आप, आपको इस बेल आइकन को भी प्रेस कर देना है ताकि मैं जैसे ही कोई नया video अपलोड करूँ तो आपको उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। और आप हमारे channel पर देख सकते हैं यहाँ पर कई सारे सेक्शन है, तो आप वीडियो सेक्शन में आकर के देख सकते हैं कि हमने जितने भी वीडियोज़ यहाँ पर अपलोड किए हैं तो आप उन सारे वीडियोज़ को यहाँ पर बारी बारी देख सकते हैं। बट अगर आप चाहते हैं कि आप किसी एक स्पेसिफिक कोर्स को ज्वाइन करना तो आप यहाँ पे प्लेलिस्ट वाले ऑप्शन पे आ सकते हैं और यहाँ पर आप देखेंगे हमारे पास डीसीए का कंप्लीट कोर्स है, Tally का कंप्लीट कोर्स है, तो आप इस प्लेलिस्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके और step by step सारे वीडियोस को देख सकते हैं। ठीक है, तो अगर आपको ये video देखना है तो मैं डिस्क्रिप्शन में भी इसका लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहां से जा कर के इसे विजिट कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की जो हमारी टॉपिक है। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है सैलरी ड्यू। ठीक है, यानी कि आप अपने company में सैलरी ड्यू कैसे करेंगे। सैलरी ड्यू का मतलब हो गया how to maintain staff salary. तो अगर आपको अपने बिजनेस में सैलरी मेंटेन करना है तो उसके लिए आपको दो चीज़ों का ज़रूरत पड़ेगा। पहला, या तो आप माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में एक सैलरी शीट बनाइए और उसमें अपने एम्प्लॉय लोग का सैलरी मैनेज करिए, या फिर आप Tally में इस चीज़ को बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। बट आजकल बहुत सारे ऐसे एप्लीकेशन भी आ गए हैं जो आपको ये सर्विस प्रोवाइड करते हैं और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। तो आज के इस video में मैं आपको फ़िलहाल Tally का एग्जांपल देने वाला हूं, क्योंकि Tally एक यूज़र फ्रेंडली सॉफ्टवेयर है और अगर आपको Tally चलाना आ गया तो आप अपने बिजनेस की सारी अकाउंटिंग बहुत ही ईजिली रिपोर्ट कर पाएंगे अपने बॉस को, या फिर आप सारे रिपोर्ट को बहुत ही इजीली देख पाएंगे। तो चलिए मैं बता देता हूँ एग्जांपल क्या है हमारे सामने। यहाँ पर एग्जांपल है कि सैलरी पेड करना है हमें जुलाई मंथ का एज ऑन फाइव पाँच सात दो हज़ार बीस, ठीक है, एज फॉलो। तो आपको ये सैलरी पे करना है, किसे कितना पेमेंट देना है मैंने यहाँ पर लिख रखा है, आप देख सकते हैं। राहुल रजक अकाउंटेंट है, उसे हमें ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये पे करना है। मनोज वर्मा सेल्समैन है, इसे हमें आठ हज़ार पाँच सौ रुपये पे करना है। विनोद कुमार सेल्समैन है, आठ हज़ार रुपये सैलरी है इसका। रमेश यादव सुपरवाइज़र है, इसकी सैलरी बारह हज़ार रुपये है। और जितेंद्र पासवान सेल्समैन है, इसकी सैलरी नौ हज़ार है। तो टोटल हमारे पास जो सैलरी बन रहा है वो है उनचास हज़ार रुपया। तो सबसे पहला जो स्टेप है दोस्तों वो है क्रिएट एम्प्लॉय लेजर। ठीक है, तो लेजर क्रिएट करना है। अगर आपने हमारे Tally के पुराने वीडियोस अगर नहीं देखे हैं तो आप देख लीजिए, डिस्क्रिप्शन में आपको उसका भी लिंक मिल जाएगा और मैं यहाँ पर आई बटन में भी उसका लिंक डाल दूंगा, तो आप सबसे पहले तो लेजर क्रिएशन का video देख लीजिए। तो मैं यहाँ पर एक company क्रिएट कर लेता हूँ फटाक से। अगर आपको कोई डाउट्स है तो आपको वो भी क्लियर हो जाएगा। तो मैं यहाँ पर एक company क्रिएट करता हूँ और company का नाम मैं यहाँ पर फिलहाल दे रहा हूँ माँ संतोषी इंटरप्राइजेज, ठीक है। और साथ ही साथ आपको फाइनेंशियल ईयर भी दे देना है 2020-21। और यहाँ पर से क्या करना है, आपको अपना फाइनेंशियल ईयर को रिमूव कर देना है बैक स्पेस से। और एड्रेस में दोस्तों आपको अपना फुल एड्रेस देना है, जैसे कि मेन रोड, पंचगढ़ी बाजार, कतरासगढ़, धनबाद, ठीक है। और पीएच दे करके आपको यहाँ पर फ़ोन नंबर दे देना है, ठीक है। और यहाँ ध्यान रहे, यहाँ पर जो भी चीज़ आप लिखेंगे वही आपके बिल में प्रिंट होगा। स्टेट में आपको जे एच प्रेस करना है और झारखंड सेलेक्ट कर लेना है, क्योंकि मैं झारखंड से बिलोंग करता हूँ। और यहाँ पर आपको पिन कोड में जो आपका एरिया का पिन कोड है आपको वो पिन कोड यहाँ पर डाल देना है। मैं सिंपली एक्सेप्ट कर लेता हूँ। और यहाँ पर फिलहाल मैं इस ऑप्शन को नो ही रहने दूंगा। ये कौन सा ऑप्शन है, ये है आपका जीएसटी का। अगर आपको जीएसटी के साथ काम करना है तो आपको इस ऑप्शन को येस करके काम करना पड़ेगा। अगर आप इसे येस करते हैं तो आपसे पूछेगा एप्लीकेबल फ्रॉम। अब चूंकि ये Tally 7.2 है तो यहाँ पर आपको जीएसटी का ऑप्शन नहीं मिलेगा, तो हम लोग 7.2 में भी जीएसटी का काम करेंगे और ERP 9 में भी जीएसटी का काम करेंगे। बहुत सारे लोग ये बोलते हैं कि सर 7.2 में जीएसटी का काम कैसे होगा, उसमें तो लेज़र पकड़ेगा नहीं, टैक्स पकड़ेगा नहीं, बट वैसा नहीं है। तो अगर आपको वो जीएसटी का क्लास चाहिए बहुत जल्द, तो इस video पे मैं मात्र 500 लाइक का टारगेट रखता हूँ। अगर आप इस video में 500 लाइक कर देते हैं तो 7.2 में जीएसटी का बेसिक fundamental मैं बहुत जल्द आपके सामने अपलोड कर दूंगा। तो video को अभी लाइक कर दें और अगर आपको ये video पसंद आए तो video को शेयर भी कर दें। और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को subscribe किए बिना ना जाएं। तो चलिए आगे बढ़ता हूं यहाँ पर। तो मैं यहाँ पर फिलहाल यस कर देता हूँ। हालांकि हमने हम लोग कोई लेज़र तो बनाएंगे नहीं, बट आपको कंसेप्ट समझ में आ जाएगा। तो जैसे आप इसे यस करेंगे तो यहाँ पर आपको फाइनेंशियल ईयर डालना पड़ेगा, जो कि है हमारा 1/4/2020, चूँकि हमारा अभी फाइनेंशियल ईयर 2020-21 चल रहा है। अब उसके बाद यहाँ पर क्या करना होगा दोस्तों, आपको यहाँ पर अपना जीएसटी नंबर लिखना होगा, ठीक है। तो जो यहाँ पर ये जो एरिया दिख रहा है वैट टिन नंबर, तो यहाँ पे आपको अपना जीएसटी नंबर लिख देना है। तो जीएसटी नंबर कैसा होता है मैं आपको बता दूं। जीएसटी नंबर के लिए आपको सबसे पहले तो अपने स्टेट का कोड लिखना है, जैसे कि 20। उसके बाद आपका जो पैन कार्ड होता है वही आपका जीएसटी नंबर भी होता है, ठीक है। तो पैन कार्ड में क्या होता है, 5 अल्फ़ाबेट्स होते हैं। तो मैं यहाँ पर 5 अल्फ़ाबेट्स और 4 नंबर लिख रहा हूँ, फिर एक अल्फ़ाबेट एक नंबर, एक अल्फ़ाबेट एक नंबर। तो कुछ इस तरह का 15 डिजिट का आपका जीएसटी का नंबर होता है, तो जो आपको sale tax department GST department से मिलेगा, ठीक है। तो अगर आपको भी जीएसटी नंबर लेना है तो आप हमें मेल कर सकते हो, आपको हमारी मेल आईडी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। चलिए दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आपको आगे क्या करना है। आपको सिंपली इसे इंटर मार के एक्सेप्ट कर लेना है। मेंटेन में accounts with inventory, financial year में 1/4/2020 और बुक्स बिगिनिंग में आप जिस दिन बिजनेस स्टार्ट किए वो डेट डाल सकते हैं। तो मैं ये मान के चल रहा हूँ कि हमारा जो बिजनेस है वो पुराना है और तो उस कंडीशन में आपको यहाँ पर एक चार दो हज़ार बीस ही रखना है। तो हम इसे कर लेते हैं एक्सेप्ट। और सबसे पहला जो स्टेप मैंने आपको बताया कि आपको एम्प्लॉय का लेज़र बनाना है। तो एम्प्लॉय का लेज़र बनाने के लिए आपको क्या करना होगा, सिंपली आप देखेंगे ये आपको नोट्स मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन में आपको ये नोट्स मिल जाएगा, आप उसे डाउनलोड करें, अपने कॉपी में लिखें और उसके बाद इस चीज़ की प्रैक्टिस करें। तो आपको क्या करना है, आपको जी ओ टी में अकाउंट्स इन्फो में जाना है, लेज़र में जाना है और फिर क्रिएट करना है, ठीक है। तो यहाँ पर अकाउंट्स इन्फो, लेज़र और फिर मैं क्रिएट, यहाँ पर मैं लेज़र क्रिएट करूँगा किस किस का। आप देखेंगे सबसे पहला जो लेज़र यहाँ पर है वो है राहुल कुमार अकाउंटेंट। तो मैं किस तरीके से इसका लेज़र बनाऊंगा, मैं यहाँ पर लेज़र बनाऊंगा राहुल, ब्रैकेट में लिखूंगा अकाउंटेंट, तो मैं इसे अंडर डालूंगा अकाउंटेंट, ठीक है। और उसके बाद चूंकि अकाउंटेंट का ग्रुप पहले से बना हुआ नहीं होगा तो मैं एलसी से इसे क्रिएट करूंगा और इसे डालूंगा सैलरी अकाउंट। और सैलरी अकाउंट का भी ग्रुप पहले से बना हुआ नहीं होगा तो मैं एलसी से क्रिएट करूंगा और इसे डालूंगा करंट लाइबिलिटी, ठीक है। तो ये तीन स्टेप पे हम लोग सारे लेज़र बनाएंगे। चलिए एक एक करके हम लोग सारे लेज़र बना लेते हैं। तो सबसे पहला जो लेज़र है वो है राहुल, ब्रैकेट में यहाँ पर मैं दे दूंगा अकाउंटेंट और अंडर जाएगा ये एलसी से मैं क्रिएट करूँगा अकाउंटेंट। अब जितना भी अकाउंटेंट हो गए मेरे company में सबको मैं इसके अंडर डालूंगा और ये जाएगा अंडर सैलरी अकाउंट और ये जाएगा करंट लाइबिलिटी, ठीक है। तो इस तरीके से आपको अपने सारे एम्प्लॉय के लेज़र बना लेने हैं और सिंपली से एक्सेप्ट कर लेना है। तो चलिए हम लोग जल्दी जल्दी बना लेते हैं अकाउंट सैलरी। इसके बाद नेक्स्ट जो लेज़र बनेगा वो बनेगा मनोज वर्मा सेल्समैन। तो यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ मनोज वर्मा ब्रैकेट में सेल्समैन, अंडर जाएगा सेल्समैन, अंडर जाएगा सैलरी अकाउंट, ठीक है। तो इस तरीके से मैं सारे लेजर बना लेता हूँ जल्दी जल्दी। विनोद कुमार सेल्समैन है ये भी, तो मैं यहाँ पर उसके बाद है रमेश सुपरवाइज़र, और लास्ट है जितेंद्र पासवान। कौन है ये? तो ये भी सेल्समैन है। तो दोस्तों इस तरीके से हम लोगों ने अपना लेज़र बना लिया। अब अगर आप इस लेज़र को देखना चाहते हैं तो कैसे देखेंगे, आपको अकाउंट्स इन्फो में जाना है, लेज़र में जाना है और डिस्प्ले से आप देख सकते हो, अल्टर में जाके एडिट कर सकते हो। तो हम अल्टर में जा करके भी देख सकते हैं। तो आप ये देख सकते हैं यहाँ पर हमने सारे लेज़र बना लिए। यहाँ पर दो लेज़र हमें पहले से बना बनाया मिलता है Tally में, एक है कैश का लेज़र और दूसरा है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, ठीक है। तो आगे बढ़ता हूँ, हमारा जो नेक्स्ट जो स्टेप है वो है सैलरी ड्यू करने का, ठीक है। तो सैलरी ड्यू अब हमें करना है, तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, उसके लिए जैसे कि हम लोग जुलाई मंथ का सैलरी ड्यू कर रहे हैं तो जुलाई मंथ का सैलरी हम लोग यहाँ पर ड्यू करेंगे इकतीस सॉरी हाँ इकतीस सात दो हज़ार बीस को। तो हम लोग यहाँ पर सैलरी ड्यू कर रहे हैं जुलाई मंथ का, ठीक है, एज ऑन इकतीस सात दो हज़ार बीस को, ठीक है, at the end of the month, ठीक है। तो इसके लिए आपको करना क्या है, सिंपली जीओटी अकाउंटिंग वाचर और एफ सेवन दबाना है। एफ सेवन में आपको डेबिट में लिखना है सैलरी, और अगर आपका सैलरी का लेजर नहीं बना हुआ है तो अलसी से बना लेंगे, चूँकि अभी हम लोग भी क्रिएट करेंगे। और टोटल जो सैलरी होता है वो सैलरी आपको टोटल यहाँ पर लिख देना है, और क्रेडिट में जितने भी इंप्लॉई हैं उन सारे के नाम आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेने हैं और उनकी सैलरी भी यहाँ पर आपको डाल देनी है। तो तो दोस्तों चलिए हम लोग सैलरी ड्यू कर लेते हैं। उसके लिए आपको सबसे पहले अकाउंटिंग वाचर में जाना है और एफ सेवन दबाना है, और यहाँ पे आपको सबसे पहला जो काम है वो है डेट डालना। तो हम लोग जुलाई महीने का सैलरी ड्यू करेंगे तो इकतीस सात को करेंगे, एंड ऑफ the month. और यहाँ पे आपको सैलरी का लेजर बना लेना है। अगर आपके कंप्यूटर में लेजर नहीं बना हुआ है आप यहाँ से अल्ट सी करके, तो यहाँ पे सबसे पहले आपको लिखना है सैलरी, जो कि जाएगा अंडर इनडायरेक्ट एक्सपेंस। अगर आपने हमारे लेजर क्रिएशन के वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक को क्लिक करके देख लें। यहाँ पे आपको टोटल सैलरी आपको ऐड करना है जो कि है फोर्टी नाइन थाउजेंड, और यहाँ पे एक एक करके सारे एम्प्लॉय के नाम सेलेक्ट करने हैं और उनके सैलरी भी आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेनी है। तो मैं यहाँ पर एक एक करके सबके नाम सेलेक्ट कर लेता हूँ। मनोज वर्मा आठ हज़ार पाँच सौ, विनोद कुमार बारह हज़ार, रमेश यादव नौ हज़ार और जितेंद्र पासवान नौ हज़ार, सॉरी ग्यारह पाँच सौ, आठ हज़ार पाँच सौ, आठ हज़ार, बारह हज़ार। विनोद कुमार का सैलरी है आठ हज़ार रुपया, उसके बाद है रमेश यादव का बारह हज़ार रुपया और यहाँ पर है नौ हज़ार रुपया। और यहाँ पर नरेशन में आपको लिख देना है salary due for the month of July twenty. इस तरीके से आपको इसकी एंट्री पास कर देनी है। जैसे आप एंट्री पास करेंगे तो आपके जो बैलेंस शीट है उसमें आपको इसका रिफ्लेक्शन देखने को मिलेगा। तो मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार। आपको जाना है बैलेंस शीट में और यहाँ लाइबिलिटी में जाना है और सैलरी अकाउंट में जाना है। आपको देखा जाएगा तो यहाँ पर आपको टोटल सैलरी अकाउंट पे कर, टोटल सैलरी आपको पे करना है फोर्टी नाइन थाउजेंड। जैसे आप इंटर प्रेस करेंगे तो आपको बताया जाएगा कि अकाउंटेंट को ग्यारह हज़ार पाँच सौ देने हैं, सेल्समैन को पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये देने हैं और सुपरवाइजर को बारह हज़ार रुपये देने हैं। अगर आपको ये देखना है कि अकाउंटेंट सेल्समैन कौन कौन है तो सब सेल्समैन में एंट्री मारेंगे तो आपको बताया जाएगा कि सेल विनोद को आठ हज़ार, जितेंद्र को नौ हज़ार और मनोज को आठ हज़ार पाँच सौ। तो इस तरीके से आपको ये रिपोर्ट देगा। और दोस्तों एक सिंपल सा लॉजिक मैं आपको बता दूं, Tally आपको वही बताएगा जिसके बारे में आप Tally को बताइएगा, ठीक है। तो कोशिश करना है कि आपको एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन Tally को प्रोवाइड करना है ताकि आप भी इससे एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन ले सके। तो चलिए हम लोगों ने सेकंड स्टेप तो कंप्लीट कर लिया। अब हमें क्या करना है, अब हमें थर्ड स्टेप पूरा करना है जो कि है सैलरी पे, ठीक है। तो सैलरी पे जैसे हर company का एक कुछ फिक्स डेट होता है कि आपको हर महीने की सैलरी पाँच तारीख को मिलेगी, दस तारीख को मिलेगी। तो यहाँ पर हमारे पास भी जो एग्जाम्पल है उसमें ये बोला गया है कि सैलरी पेड करना है एज ऑन पाँच अगस्त को। तो हम लोग पाँच अगस्त को सैलरी पे करते हैं। इसके लिए आपको अकाउंटिंग वाचर और एफ फाइव दबाना है। अकाउंटिंग वाचर में जाने के बाद एफ फाइव जैसी प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आपको आपको क्या करना है, अब आपको एक एक करके सारे एम्प्लॉय के नाम सेलेक्ट कर लेने हैं। डेबिट में आपको लिख लेना है राहुल या फिर जो भी आपके एम्प्लॉय का नाम है उसका जितना सैलरी है वो, और क्रेडिट में आपको लिख देना है कैश या फिर बैंक। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग सारे एम्प्लॉय को एक साथ पेमेंट कर देते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको एक एक करके सबका नाम सेलेक्ट कर लेना है। मैं पहले डेट चेंज कर लेता हूँ पाँच अगस्त, और यहाँ से एक एक करके मैं सबको पेमेंट कर देता हूँ। आप देखेंगे जैसे ही आप किसी एम्प्लॉय का लेजर सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे उसका कितना पैसा बकाया है वो आपको यहाँ पर वो चीज़ आपको दिख जाएगा, ठीक है। तो आपको वो चीज़ यहाँ से दिख जाएगा, आप देख सकते हैं कि किसका कितना पेमेंट बकाया है। तो आप यहाँ से देख करके उस चीज़ को आराम से यहाँ पर एंट्री कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको यहाँ पर सिंपली डेबिट करते जाना है और एक एक करके सबके नाम सेलेक्ट कर लेने हैं। और इसके बाद मैं आपको एक चीज़ और बताऊँगा कि अगर आपसे कोई एम्प्लॉई या फिर अगर आप किसी एम्प्लॉई को एडवांस पेमेंट करते हैं तो उसकी ट्रीटमेंट आप कैसे करेंगे, ठीक है। तो मैं वो आप भी आपको बताऊँगा। तो एक एक करके मैं फ़िलहाल सबका पेमेंट कर देता हूँ यहाँ पर, ठीक है। तो एक दो तीन चार लगभग, नहीं एक एम्प्लॉय बच रहा है, कौन है, जितेंद्र पासवान, विनोद, जितेंद्र, मनोज, राहुल, रमेश, ठीक है। तो हम लोगों ने टोटल पेमेंट कर दिया यहाँ पर उनचास हज़ार रुपये का, ठीक है। क्रेडिट में आपको क्या लिखना है, अगर आपके पास कैश है तो आप कैश पेमेंट करिए, अगर आपके पास कैश नहीं है, अगर आप बैंक से पेमेंट करना करना चाहते हैं तो आप बैंक से पेमेंट करिए, ठीक है। तो इस तरीके से आप एंट्री पास करेंगे और नरेशन आपको ज़रूर लिखना है। नरेशन में क्या लिखना है, salary paid for the month of August, sorry July two thousand twenty, ठीक है। इस तरीके से आपको एंट्री पास करनी है, ठीक है। आगे बढ़ता हूँ, जैसे ही आप ये काम कर लेंगे तो फिर आपको यहाँ पर एक नोट है जो कि समझना बहुत ज़रूरी है कि अगर कोई एम्प्लॉई आपसे एडवांस पेमेंट लेता है या फिर आप किसी एम्प्लॉई के एडवांस पेमेंट करते हैं तो उसका एंट्री अलग से पास करना है। इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब ये होता है कि अगर कोई एम्प्लॉई आपके पास आता है, बोलता है कि बॉस मुझे पाँच हज़ार रुपये की ज़रूरत है, मैं आपको नेक्स्ट मंथ सैलरी से कटवा दूंगा या दो दो हज़ार रुपये करके मैं आपको दो महीना कटवा दूंगा, मुझे चार हज़ार रुपये की ज़रूरत है, तो आप क्या करेंगे, आप उसे पेमेंट दोगे या नहीं दोगे? ऑफकोर्स दोगे। तो इसके लिए आपको एंट्री तो पास करनी होगी, ठीक है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, पेमेंट वाचर में ही आपको एंट्री पास कर देनी है। जैसे कि राहुल है कोई, ठीक है, तो राहुल को हम लोग यहाँ पर क्या करते हैं, थ्री थाउजेंड एडवांस पेमेंट करते हैं। तो यहाँ पर जैसे ही थ्री थाउजेंड आप लिखोगे तो यहाँ पर पूछेगा कैसे पेमेंट कर रहे हैं, तो कैश पेमेंट कर रहे हैं, ठीक है। कब पेमेंट कर रहे हैं, तो ये हम पंद्रह तारीख का डेट डाल देते हैं और नरेशन में आपको लिख देना है एडवांस पेमेंट या एडवांस पेड, इस तरीके से, ठीक है। अब आपको क्या करना है, अब अगस्त महीने का सैलरी ड्यू होगा कौन से तारीख को, तो इकतीस अगस्त को, ठीक है। तो ये आपके नोट्स में अवेलेबल नहीं होगा, बट अगर आपको ये नोट्स चाहिए तो आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक है, आप आराम से इसे डाउनलोड करिए। इसको अपने कॉपी में नोट करिए और फिर इस चीज़ की प्रैक्टिस करिए। अगर आपके पास घर में कंप्यूटर है तो आप घर पे प्रैक्टिस कर सकते हैं। अगर आपके पास घर पे कंप्यूटर नहीं है तो आप अपने किसी ऐसे फ्रेंड को पकड़िए या फिर ऐसे फ्रेंड को कांटेक्ट करिए जिनके पास कंप्यूटर या लैपटॉप है, तो आप उनको बोलिए कि भाई मुझे कुछ प्रैक्टिस करना है Tally का, तो तुम्हारे पास कंप्यूटर है तो मैं तुम्हारे घर में प्रैक्टिस कर लूँ, तुम्हें भी समझ में आ जाएगा, मुझे भी समझ में आ जाएगा। जाहिर सी बात है वो भी आपको सपोर्ट करेगा और यही बहाने आप दोनों इस चीज़ को अच्छे से सीख भी लेंगे, ठीक है। तो Tally एक ऐसा चीज़ है कि अगर आप सीख लेते हैं इस चीज़ को तो आप आराम से बैठे बैठे, घर बैठे बैठे महीने का 10 से पंद्रह हज़ार रुपये तो आराम से कमा ही सकते हैं। आप फ्रीलांसिंग का जॉब कर सकते हैं, ऑनलाइन डेटा एंट्री का वर्क कर सकते हैं। अगर आपको किसी स्पेसिफिक टॉपिक पे भी video चाहिए तो आप मुझे कमेंट करें, मैं ज़रूर बनाऊंगा। इस video पे मैंने आपको बताया 500 लाइक का टारगेट है, तो अगर आपने अभी तक video को लाइक नहीं किया तो आप प्लीज़ लाइक कर दें। तब तक के लिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब हम क्या करने वाले हैं, अगस्त महीने का सैलरी ड्यू करेंगे तो एफ सेवन में एंट्री पास करेंगे, सैलरी, ठीक है। तो सैलरी आपको पूरा पे करना है, जितना जितना सैलरी जिसका बन रहा है। तो हमने यहाँ पे सैलरी का पेमेंट करते हैं टोटल उनचास हज़ार रुपया और एक एक करके यहाँ से उठाएंगे। सबसे पहले राहुल ग्यारह पाँच सौ, मनोज वर्मा आठ हज़ार पाँच सौ, विनोद आठ हज़ार, रमेश बारह हज़ार और जितेंद्र पासवान नौ हज़ार। तो यहाँ पर हम लिख देंगे salary due for the month of August. हम लोगों ने अगस्त मंथ का सैलरी ड्यू कर दिया, ठीक है। अब हमें देखना है कि किस एम्प्लॉय को कितना पेमेंट करना है, तो आप सिंपली बैलेंस शीट में जाएंगे और यहाँ पे आप देखेंगे करंट लायबिलिटी में आपको दिख रहा है टोटल छियालीस हज़ार रुपये। तो छियालीस हज़ार क्यों दिख रहा है, उनचास हज़ार रुपये होना चाहिए था, छियालीस हज़ार इसलिए दिख रहा है क्योंकि हम लोगों ने राहुल को तीन हज़ार रुपये एडवांस पेमेंट किया है, तो उसका सैलरी आप देख सकते हैं, इसका सैलरी ग्यारह हज़ार पाँच सौ बनता है, बट तीन हज़ार रुपये लेस करके यहाँ पर उसका सैलरी दिखा रहा है कि आपको उसे आठ हज़ार पाँच सौ रुपये देना है। तो इस तरीके से आप अपने इस चीज़ का एंट्री कर सकते हैं। अगर आपसे बॉस अगर पूछ दे कि बताओ इस महीने हमें टोटल सेल्समैन को कितना पेमेंट करना है, टोटल सुपरवाइजर को कितना पेमेंट करना है, तो इस चीज़ का रिपोर्ट अपने बॉस को दे सकते हैं, ठीक है। तो video आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए, और अगर आपको ये नोट चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक को क्लिक कर लीजिए। यहाँ पर लास्ट में आपको मैं कुछ होमवर्क भी दे रहा हूँ, तो आपको ये होमवर्क भी पूरा करना है, ठीक है। और कुछ समय टाइमिंग आपको यहाँ पर दिया गया है 45 मिनट्स, तो आपको कोशिश करना है कि 45 मिनट के अंदर ही आपको ये सारे काम कर लेने हैं। हालांकि 10 से 15 मिनट में हो जाएगा, बट अगर आपको कोई कन्फ्यूज़न है तो आप video को बार बार रिपीट करके देखिए, video को 2-3 बार देखिए, और किसी तरह के डाउट्स है तो मुझे कमेंट करिए। और अगर आप चाहते हैं घर बैठे D C A, A D C A, Tally, advance Tally, typing, email, internet, e return, sale tax, income tax, mobile technology, computer technology, YouTube, Photoshop, Corel Draw से रिलेटेड वीडियोस देखना, तो आप हमारे चैनल को Subscribe कर ले। मैंने आपको पहले भी बताया है, चैनल Subscribe करेंगे तभी आपको video मिलेगा, चैनल Subscribe नहीं करेंगे video नहीं मिलेगा, ठीक है।
तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही ना भूलें, क्योंकि इसी से आपको आने वाले video के नोटिफिकेशन मिलेंगे। सॉरी, मैंने गलती से फ़ोटोशॉप पे क्लिक कर दिया तो मैं इसे कट कर देता हूँ। और मैं आपको एक बार फिर से बता दूँ चैनल को सब्सक्राइब कैसे करना है, ठीक है। तो जैसे ही आप हमारे नाम पे क्लिक करेंगे, आप हमारे लोगों पे क्लिक करेंगे तो आप हमारे चैनल के जो मेन पेज है उस पर पहुंच जाएंगे और यहीं पे आपको video देखने को मिलेगा इस टाइप का। अगर आपके पास ये जो सब्सक्राइब का बटन है वो ग्रे कलर का है तो आपको इसे क्लिक नहीं करना है। अगर आपके पास ये रेड कलर का है इस टाइप का तो आपको इनसे क्लिक कर देना है और बेल आइकन को भी दबा देना है और इसे ऑल पे क्लिक कर देना है ताकि सारे नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिल सके। और आप प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में जा कर के भी सारे video को step by step देख सकते हो। अगर आप Tally सीखना चाहते हो तो Tally वाले सेक्शन पे क्लिक करें और आपको step by step सारे वीडियोज़ देखने के तो आपको सारे वीडियोज़ यहाँ देखने को मिलेंगे step by step. आप देख सकते हैं यहाँ पर सारे वीडियोज़ मैंने step by step बना करके रखे हैं, तो आप एक एक करके video देखिए। कहीं कंफ्यूजन होता है तो कमेंट करिए और मैं आपके सारे कमेंट का रिप्लाई करता हूँ। video कैसा लगा पसंद, video कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। video पसंद आया तो लाइक करिए, ज़्यादा पसंद आया तो शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करके जाएँ। तब तक के लिए देखते रहिए, सीखते रहिए। Thank you for watching.